बी स्केर जिन्हों याद नहीं रिंदा वो सिंपल त्रीकराल कर सकदा है पहला पहले स्केर फिर तिर्णादी मल्टिप्लाई टूए बी फिर लास्ट दा स्केर ओके उस्त बाद सेकेंड एडेंटिटी सेकेंड इस ए माइनस बी ओल स्केर दैट इस एक्वल टूए इसकेर बी फ्लस बी सकेर अटापहें स devenir देख दिए ए माइनस गीario Кणाइह पॉरे एकस्प्रेशन नुन मैं दोब्रा निख्या ये माइनस भी देखो जो पहला एकस्प्रेशन है इन्नमें दोब्रा लो जिख लै जो A, A into minus B minus AB, A into minus B minus AB minus minus plus B, देखोएदो वे like term है, तो नो शुरू तो जाएज़ पहला दस्या सी, पी हमेशा like term, एस chapter पे जाप पपड़ा सी, सरफ like term add on गया, AB टे भी किनिया हो गया, 2AB, that is minus 2AB plus B, that is the proof of second identity. नेक्स्ट फड अडेंटिटी, तेने अडेंटिटी अपा यूज करांगे पूरी एक्सरसाइस देविच, थ़र्ड इस A-B, A-B, that is equal to A-b-b-b, देखो एकवरा प्लस है, एकवरा माइनस है, एकवरा प्लस है, ता अडेंटिटी की बांदिये दो मादियो पर स्केर ते विचा पाले माइनस, प्रूफ देख दिया पाएंदा, A-B, A-B, मैं किसे एक एक एक्स्प्रेशन नों दोबरा लिख्या, A-B, देखो जो पहला एक्स्प्रेशन है नों मैं दोबरा लिख्या, जो दुझा एक्स्प्रेशन है, एंदी पहली तरम, पहली देखे, दुझी तरम नौ, A into A, A square, A into minus B, minus AB, B into A, plus AB, plus minus minus B into B, B square. होँ देखो, एक minus, एक plus है, दो मैं लाइक है तापस्ट की होगे, cancel. So, formula is A square minus B square. यह तेन अडेंटिटी है, यह तेन अडेंटिटी नो यूज कर गया, पाकि यह पूरी exercise नो solve करना है. यह अडेंटिटी नहीं अप्लाई करनी, तो यह वड़ा मेथड अपा अप्लाई कर सकते हैं. देखो, फर्स्ट पार्ट, exercise the first part, अपने कुल. Find the product. Find the product. अपा product पता करना है, दो binomial देते हैं, A part अपने कुल. 5A plus 2. And 5A plus 2. देखो, अपने कुल करांगे, अपा. एक identity दी हल्प नाल, एक अपा जिवें के proof किते हैं, उस दी हल्प नाल. जो मतलब कमजोर बच्चे है, जिनना मैच थोड़े का अटेंटरस्ट है, तो second method अपलाई करना है, जिनना identity याद है, होगे, first method अपलाई कर सकते हैं. देखो, दो में अपने को सेम है, तब पावर किननी लेख साख़़ें आपा, दो, देखो, एक पावर हैंदी है, एक केंदी है, तो किनना होगे पावर टू, होड़ा अपलाई करो, आपकी पड़े असी A plus B whole square, that is A square, plus 2AB, plus B square, आपकी पड़े असी A plus B whole square, A square, plus 2AB, plus B square, ता तिरना दी multiply, 2AB, 2 into 5A into 2, देखो, A दी वेल्यू किननी है, 5A ते B दी वेल्यू किननी है, 2, उस्त बाद, लास्ट वाले दा square, B square, that is 2 दा square, 5A दा square, 25A square, 5 तू जा 10, 10 तू जा 20A, उस्त बाद, 2 दा square, that is 4, that is our answer, जै पावर सेकिंड मेथड, यह अपने कोल फर्स्ट मेथड सी, identity वाला, second method, होना अपने second method दाल करांगे, देखो, आपकी यह 5A plus 2, 5A plus 2, यह वाला जो expression है, यह अपने दोवरा लिखांगे, that is 5A plus 2, 5A plus 2, जो यह expression बच्या, यह पैनली तरम फर्स्ट देखगे, 5A, second term, second देखगे, किनना आगे, आपने कोल, 2, होन देखो, 5 into 5, 25A into A, A सकेर, देखो, फर्स्ट टरम नो, फर्स्ट टरम नो, फर्स्ट टरम नो, multiply किता, 5 into 5, 25A into A, A सकेर, होन 5A नू टू नल करना है, 5, 2 जा, 10A नल, सेम आजेगा, क्योंकि इंगलिश वोड़ा, जो भी मत 4, होन देखो, हमेशे, आप मिडल टरम नो, की करांगे, दो नो, add करांगे, क्योंकि दो में किया है, like है, जे like होन गया, ता पने आपने कोल, add कर देखो, 10 and 10, फर्स्ट अपने को सेम है, 25 भी इसकेर, 10A प्लस 10A, 20A प्लस किया गया, 4, that is our answer, देखो, दो मेथड नल, अपने question, उस्तों बारा 3 by 2, B part है, 3 by 2x, minus 2 by 3y, 3 by 2x, minus 2 by 3 of a y, देखो, दो में बिलकुल सेम है, 3 by 2x, 2 by 3y, 3 by 2x, 2 by 3y, विचाड़े, दो में देखी है, minus, ता अपने की लिखांगे नू, 3 by 2x, minus 2 by 3y, the whole square, क्योंकि दो में सेम आदा पावर केनी आइटू, होन, identity की पड़ी से, अपने, a minus b, the whole square, that is, a square, minus 2ab, plus b square, अपने, a square, minus 2ab, plus b square, तेना, चो, a की है, a दी value है, 3 by 2, that is, 3 by 2x, the square, minus, होन, तिनना दी multiply, 2 into, 3 by 2x into, 2 by 3 of y, देखो, तिनना दी multiply करनी है, 3 by 2 आगया, 2 by 3 आगया, सब तो अगये किननों लिखता, मैं 2 आगया, तिनना टरम दी multiply कर दो, उस्तो बाद, last दा square, 2 by 3, y दा whole square, होन, देखो, 3 दा square, 9, 2 दा square, 4, पूरे दा square करना है, देखो, एक देखो, अपा पूरे देख पर square पा रहे है, अलग-लग square करांगे, 3 दा square, 9, 2 दा square, 4, x दा square, x square, होन, देखो, 2 नल, 2 cancel, 3 नल, 3 cancel, टोपर की बचया के 2 बचया, x बच गया, 4 की बच गया, y, क्योंकि 3 नल, 3 cancel होगया, 2 नल, 2 cancel होगया, 2 बचया, x बचया, एंड, y बचया, उस्तो बाद, 2 दा square, 4, y दा square, y square, divided by, 3 दा square करना है, 9, that is our final answer, अपा identity अप्लाई केती, a minus b दा whole square, इस तरीके रड़ा पाल्म स्वर नों किया, find कर सकते, next question, c part, c part अपने को 12x, minus 2, 12x, plus 2, देखो, मतलब किया है, दोवे टरम सेम है, देखो, 12x, 2, 12x, 2, फर्क कित्या, एक देखे, minus है, दुझे देखे, plus है, तपा के दिया identity अप्लाई कर देखे, a minus b, a plus b, which is equal to, a square minus b square, ता a दी value किनी अपने कोड, 12x, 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 144x, 2x, 4, that is our final answer, पर देनो second method करोगे ता सुखा याद रहेगा, देखो, second नों की करांगे, 12x minus 2, 12x plus 2, होँ देखो, किसे एक नों दोबरा लिखांगे, मैं नों दोबरा लिख्या, एस एक्सप्रेशन नों, 12x minus 2, 12x minus 2, एक देखे किना आ गया, 12x, दुज्जे देखे किया आ गया, 2, क्योंकि देखो, question देवेच आपड़ ए नहीं लिखाया, पि identity यूज करो, अपड़ सिर्फ the chef finds the product, ता आप जो मर्जी method apply करांगे, अपड़ा question गलतरी जाएगा, जेता question देवेच लिखाया, using identities, फिर identity नहीं यूज करनी, जब कुछ भी नहीं लिखाया, सिद्धा लिखा, find the product, ता पह इस तरीके नड़, solve कर सकते हैं, क्योंकि कोई भी identity देखे नहीं पेंदा, हों देखो, 12x12, 144x के, 12x24x, 22x24x, प्लस माइनस, माइनस, 22x4, हों देखो, एक माइनस दा है, एक प्लस दा है, ता फाइनल आंस्वर किया गया, 144x के, माइनस किन्ना आ गया, 4, that is our answer, ता तुसी without identity भी यूज कर सकते हैं, कोई question देवेच आपन कुछ नहीं गिवन, identity यूज करनी है, या नहीं करनी, इंदे नाल दे जो बाकी question है, तुसी खुद कर सकते हैं, क्योंकि सारे सेम हैं, मैंतिन identity दे एक-एक question सौलव करता, और आपा second part सौलव कर दे, expand the following, expand मतलब इनो खोल के लिखना, पर इत्थे भी ने लिख्या पर using identity करना है, या आपा direct method यूज कर सकने हैं, ता आपा कि इनो direct method यूज करांगे, like first question is, 3x plus 5y square, क्योंकि आपन कोई identity यूज करनों ने नहीं किया, जिदे heading दे बेच लिख्या हम दो using identity, ता पाइनों की करांगे, दो बार लिखांगे, 3x plus 5y, बाकी जिनने identity नाल करना है, यूज कर सकते हैं, क्योंकि उपर मैं समझा चुक्या, ओके, power 2 है ता मैं दोबरा लिख्या, किसे एक expression नों दोबरा लिखांगे, 3x plus 5y, 3x plus 5y, इननों मैं दोबरा लिख्या, एक एथे लिखता, एकड़ एथे लिखता, जो बाकी बचिया, that is 3x, इदर की बचिया अपने कोई, 5y, now 3x3, 9x स्केर, 5 3 जा, 15xy, 5 3 जा, 15xy, 5 5 जा, 25 y स्केर, simple multiply किती है, first no, first no, second no, first no, first no, second no, first no, first no, second no, देखो xy, xy, एदो में केड़िया टर्म है, like term है, तैदो में क्यों गया, add on गया, that is 9x स्केर, plus 30xy, plus 25 y स्केर, that is our final answer, या दुसी identity नाल भी स्वालों कर सक्देओ, जिनना कुस्त नहीं लगे जाना, identity नाल तुसी, जे थोड़ी भी identity पर लिगे तो सारा गलत हो जेगा, पर इत्थे कि यह तो सारा multiply करना है, binomial नो, monomial नल करना है, okay, next, एक और problem swallow कर दे हैं, कोई minus वड़ा swallow कर दे हैं, 2p minus 3, c part है, 2p minus 3 minus, 2p by 3 minus 12 whole square, sorry, 2p by 3 minus 12 whole square, ता पहिनों विकी लिखांगे दो बार, 2p by 3 minus 12, 2p by 3 minus 12, ता होण किसे एक expression दो बार, 2p by 3 minus 12, ता एक जग्यापा की लिखांगे, 2p by 3, दो जग्यापा की लिखांगे, ते हम दो यसले यह पाँ 1 दग्याँगे, ओके question वो simple बना लिखांगे, होण multiply हुंदिया, ता numerator दी numerator नल हुंदिया, denominator दी denominator नल, 2 into 12, 24, 3 into 1, 3, 24p by 3, सेम यह थे, 12 into 2, 24p divided by 3, minus minus plus, that is 144 by 1, 12, 12 जा 144, 1 into 1 किना हो गया, 1, इन्हों कैंसल करो, 8p, इन्हों कैंसल करो, यह भी किना हो गया, 8p, पहला सेम, 4p square by 3, स्वरी 9, by mistake रहे गया, होँ देखो, minus 8p minus 8p, that is minus 16p, minus 8p minus 8p, 2 में minus होंता, plus होंता, पर sign का दा लगदा, minus हो, उस तो बाद किया गया, 144, that is our final answer, sorry से mistake नाल 3 लिख्या गया सी, so 3, 3 जा किना होंता है, 9 होंता, that is our final answer, एक और question solve कर दें, like अपने कोड़ question है, h part, x plus 17, x minus 17, देखो, एक औरा plus है, एक औरा minus है, तापा किसे एक डू लिखा गए, दोगरा, मैं लिख्या, x minus 17, x minus 17, एक देगे x आगया, दूज़ देगे किया आगया, plus 17, minus वाले इनु मैं repeat कीता, दोगरा, जो बक्की बच्चा होंदी, first term, first expression देगे, second term, second देगे, now x into x, x scale, minus 17 into x, minus 17x, plus 17 into x, plus 17x, minus plus, minus 17 into 17, 289, हों देखो, एक minus है, एक प्लस है, तापस चैंसल, so final answer is, x scale minus 289, that is our final answer, I hope तो नो समझा रहा है, उस्तो बाद, एक और, एस पार दा question अपने को, 2x scale, हाई पार्ट है, plus 1 दा whole scale, देखो, 2x scale plus 1 दा whole scale है, तब की लिखांगे, 2x scale, 2x scale plus 1, क्योंकि पावर 2 है, ता मैं दोबरा लिखेना हूँ, और एक expression नों मैं दोबरा repeat करूंगा, 2x scale, प्लस 1, 2x scale है, जो बात दी, फास्ट किन्ट अर्म है, second thing, हों देखो, 2 into 2, 4x scale into x scale, x पावर है, 4, 2x इंदे कोड़ा, 2 इंदे कोड़ा, किन्दे होगे, टोटला, 4, 2x scale into 1, तो सेम आगे, 2x, 1 into 2x scale, ता 2x scale, 1 into 1, किन्दा होगे, 1, हों देखो, एक दो मैं टर्म की आप पस लाइक है, क्योंकि इंदे कोड़ी x दी पावर 2 है, इंदे कोड़ी x दी पावर 2 है, that is our final answer, at 4x power 4, 4 plus 4, 4x scale, last question है, last part, evaluate दा मतलब हा, value find करनी है, third, evaluate चपा की करांगे, like first question है, thousand seven into 993, thousand seven into 993, ता देखो, ए, किन्ना ज़्याद है, thousand, seven ज़्याद है, देखो, हजा आर्टों किन्ना ज़्याद है, सत, ए, हजा आर्टों किन्ना कट है, सत, एक हजा आर्टों सत ज़्याद है, एक हजा आर्टों की है, साथ काटता है तापस सेब मैथट अपलाई करांगे किसे एकड़ दोबरा लिखांगे माइनस सैमन माइनस सैमन जो बाक्ती बाची गांगा फस्ट अगे दुझा सैमन आगे एक दे पीछे किन जीरों आगे तोटला छे जीरो थाउजन इन्टू सैमन सैमन थाउजन प्लस माइनस माइनस सैमन सैमन जाके ना आगया फॉटी नई होड़े दो में टरम आपस कियो गया कैंसल बाक्ती नूगी कर सकते तुसी माइनस करके खुद लेख सकते मैनस करके लिखने माइनस करके नुफहने किया है अन्या सावलो करना है मैं सारे थ्रैट टोबिंगना मैं सारे थी सब्सक्राण टोनों को ठेकर डिश्य जुरूर्ष दसना सवर किन्यकने आया। 78 इंट gotta दो गष्ट काट है। 80 तो किन्या ज्याद है दो तप अन्हों क्या रिख सका देया। 80-2 and 80-2। एनू खुद किया। सुलोग करना है। same method apply करके किसे एक नो repeat करके दुझ्जे नूँ एक दुझ्जे दे बाहर लेखके, okay, c part, c minus 12 square, देखो इत्थे केडिये identity apply करांगे, आपा 2 माद यूपपर square, विचाड़े minus, देखो 2 माद यूपपर square है, विचाड़े minus है, that is equal to 1 कोरां plus, 1 कोरां minus, एक पुरा कर देना, दो माद यूपपर square होवे, विचाड़े minus होवे, तो एक पुरां plus लिखांगे, एक पुरां minus, किन्ना बण गया, 88 plus 12 and 88 minus 12, एक पुरां plus आगे, एक पुरां की आगया, minus, होन देखो 88 ज़़ो 12 जोड़ांगे, तो किन्ना बण गया, 99, 100, 88, 12 जोड़ां गया, 76, तो आंसर किन्ना आगया, 76, 100, that is our final answer, पहली वर कोस्टन आए, ता मेनू complete करता, त्या आन रखना, दो माद यूपपर square होवे, विचाड़े किया, minus, तो final answer किन्ना आए, 76, 100, ओस्तो बाद D पार्ट, उन्हें सिर्फ ठेंट लिखनी है, सारी कोस्टन होथी, D is 499 square, 499 नू की लिखांगे, आपड़ा, 500, minus 1, तैन्नों दोबरा लिखलोगे, 500, minus 1, 500, minus 1, उस्तो बाद नू किया, स्वालव करना है, उस्तो बाद E पार्ट, 103, into 96, 103, into 96, तैन्नों दोबरा कि मैं स्वालव करना है, देखो इन्नों स्वालव करना है, देखो 100 तो किन्ना जादा है, 100, plus 3, that is 100, minus 4, उस्तो बाद किसे एक नों रुपीट करके, जिवे इस तरह लिखना है, 100 आगया, दुज्जे देगे, plus 2 आगया, 3, तैन्नों स्वालव खुद कर सकते, उस्तो बाद F पार्ट, F पार्ट अपने कोल किया, 256 स्केर, ता देखो जिए अपने नों 200, plus 5 लेख देया, ता सेम पंगाया अपने कोल, ता पार इनों की लिखांगे, 250, plus 6 दा, फोल स्केर, देखो, 250 देवेजे पार 6 सेड कर देखना मने कोल स्केर, ता होना अपने की लिख सकते हां, दो बरा अपने की लिखांगे, 250, plus 6, and 250, plus 6, उस्तो बाद उसे नों खुद स्वालव करना, उस्तो बाद G पार्ट, G पार्ट मिरेकोल 7, 23, स्केर, माइनस 23 स्केर, होन देखो, दो माद उपर स्केर विचाड़े माइनस, ता आपा क्वस्तन सौलव किता से, उस्तो बाद 88 वाला, ते नों आपा की लिखांगे, एक कोरा प्लस लेख दांगे, दुजी बार की लेख दांगे, माइनस, इथे किना बन गया 746, इथे किना आगया 700, होन मल्टिप्लाइ करके दू, अंसर लिख सकते, देखो, दो माद उपर स्केर है, विचाड़े माइनस, एक कोरा प्लस लेख, एक कोरा की लेख, माइनस लेख, उस्तो बाद H पार्ट, H पार्ट है मेरेकोल 406, इन्टू 394, होन देखो, ए 400 तो 6 जादा है, 400 तो 6 कट है, ता के में लिखांगे, 400 प्लस 6, 400 माइनस 6, ओके, ता ए वाला कोस मेथड भी अपलाई कर सकते, उपर नू जा सकते हो, देट मेंस, एक कोरा प्लस, एक कोरा माइनस, ता तुस्स एक कोर मेथड भी ला सकते हो, एन्दा सकेर माइनस 6 सकेर, इस तरीक नाड़ बैनुकिए, सौलव कर सकते, उस तो बाद आई पार्ट, 105 सकेर माइनस, 99 सकेर, दो मादे पर सकेर, विचाले माइनस, देखो, दो मादे पर सकेर है, विचाले माइनस है, तक कि मैं लेक्षा देओ 105 प्लस 99, 105 माइनस 99, ये किन्ना बढ़ें गया, 204 इंटो 6, मल्टीप्लाई करके आपा अंसर लिखना है, इस दिन आ लिए अपनी एक्सरसाइज 7.5 खतम होई, मैं लास्ट पार दे सिरफ हिंट देती है ना नो खुद सौलब करना है, ते कमेंट वे दसने भी तो डांसर है किन्ना आया सारी क्वस्टिन दा, ते तुसी इन्नों कम्प्लीट जिरूर करना है, 7.5 एक्सरसाइज नो जे अडेंटिटी नाल कर सक देओ, अडेंटिटी नाल कर लो जे नहीं करना, तो सिंपल जो मैथड तो नो श्खाया है, कि सेकन नो रपीट कर तो जो दुझा एक्सप्रेशन पहली तरम फर्स्ट देगे, सेकेंड तरम हां सेकेंड देगे रखे सालवर कर सक देओ, Hello students, today we will discuss exercise 7.5 of class 8's, chapter name is algebraic expression, before starting the exercise, first of all, we will see some identities, that are very important identities, इस फर्स्ट अडेंट्टिटीज ए प्लस b होल स्केर पहलिए अपने को a plus b दा होल स्केर तो सबतों बना देखो इन्दा फार्मूला कि इन्दा a स्केर प्लस 2ab plus b स्केर देखो यह फ्रुमूला है पर आप इन्दा प्रूफ देखांगे बने कि में देखो, a plus b दा all square नो आपका की लेख साथ है, a plus b, a plus b, क्योंकि power 2 है, तब आप इनो दोबरा लिखांगे, होँ देखो किसे एक term आपका दोबरा लिखांगे, किसे एक expression आपका दोबरा लिखांगे, a plus b, a plus b, मनलो एस expression में दोबरा लिखांगे, जो यह बाच गया, इन्दी पहली term फास्ट देगे, second term second देगे, now a into a, a square, a into b, a b, a into b, a b, b into b, b square, मतलब यह binomial है, यह monomial है, binomial नो monomial नाल multiply करके बढ़ गया, यह दर भी binomial नो monomial नाल multiply करके बढ़ गया, देखो यह दो में like term है, so a square, a b थे a b किना है अपने कोला, 2 a b, plus b square, that is the proof of first identity, a plus b whole square is equal to a square, plus 2 a b, plus b square, जिन्नों याद नहीं रिंदा, वो simple trickle कर सकदा है, पहला पहले दा square, फिर तिन्ना दी multiply, 2 a b, फिर last दा square, ओके, औस तबार second identity, second is a minus b whole square, that is equal to a square, minus 2 a b, plus b square, अपने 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 प्रूफ ही देख देख दें, a minus b, a minus b, power 2 है था मैं दोबरा लिख्या, और किसे एक नों मैं दोबरा लिखूंगा, मानलों यह पूरे expression नों मैं दोबरा लिख्या, a minus b, a minus b, देखो जो पहला expression है, इन्नों मैं दोबरा लिख लिख्या, जो दुझा expression बचया, इन्दी पहली term, first expression देखे, दुझी term, दुझी expression देखे, now, a into a, a square, a into minus b, minus a, b, a into minus b, minus a, b, minus minus, plus, that is b square, देखो एदो वे like term है, तो नों शुरू तो जजा, इस chapter तो पहला दस्या सी, पि हमेशा like term, इस chapter बेजा पपड़ा सी, सरफ like term add on गया, a, b, ते भी किन्या हों गया, 2 a, b, that is minus 2 a, b, plus b square, that is the proof of second identity, next, third identity, तेना identity आपा use करांगे, पूरी चेप्टर देविच, sorry, पूरी exercise देविच, third is, a minus b, a plus b, that is equal to a square minus b square, देखो, एकोरा plus है, एकोरा minus है, एकोरा minus है, एकोरा plus है, ता identity की बांग दिये, दो मादे उपर square ते विचाले, minus, प्रूफ देख दिया पाएंदा, a minus b, a plus b, मैं किसे एक expression नों दोबरा लिख्या, a minus b, and a minus b, देखो, जो पहला expression है नों मैं दोबरा लिख्या, जो दुज़ा है, पहली तरम, पहले देखे, दुज़ी तरम दुज़े देखे, now a into a, a square, a into minus b, minus a b, b into a, plus a b, plus minus, minus b into b, b square, होँ देखो, एक minus, एक plus है, दो मैं लाइक है तापस्ट की होगे, cancel, so formula is a square minus b square, एक तेन अडेंटिटी है, एक तेन अडेंटिटी नों यूज़ कर गया, आपके पूरी एक्सरसाइज नो, solve करना है, जो एक अडेंटिटी नहीं अप्लाई करनी, तो ये वड़ा मैथड आपका अप्लाई कर सक दिया, देखो, फर्स्ट पार्ट, एक्सरसाइज नो, एक्सरसाइज नो, फर्स्ट पार्ट अपने कुल, find the product, find the product, अपा प्रोड़क्ट पता करना है, दो बाइनोमियल देखे, ये पार्ट अपने कुल, 5A प्लस टू, एंड 5A प्लस टू, देखो नो, दो तरीके नल करांगे अपा, एक अडेंटिटी दी हल्प नाल, एक अपा जिवें के प्रूफ कीते हैं, उस दी हल्प नाल, जो मतलब कमजोर बच्चे है, जिननन मैच थोड़े का टिंटरस्ट है, तो second method अप्लाई करना है, जिननन अडेंटिटी याद है, होगे, first method अप्लाई कर सकते हैं, देखो, दो में अपने कोल सेम है, तब पावर किननी लेख सकते हैं, दो, देखो, एक पावर एंदी है, एक केंदी है, तो किनना होगे पावर टू, होड़ अप्लाई करो, आपका की पड़ेंगे अपने कोल, ए अपने कोल किनना है, 5A, पहले दा सकेर, फिर तिनना दी प्लाई, 2A, B, 2 इन्टो 5A इन्टो 2, देखो, A दी वेल्यू किननी है, 5A थे, B दी वेल्यू किननी है, 2, उस्तो बाद, लास्ट वाले दा सकेर, B सकेर, that is 2 दा सकेर, 5A दा सकेर, 25A सकेर, 5 तो जा 10, 10 तो जा 20A, उस्तो बाद, 2 दा सकेर, that is 4, that is अवर आंस्वर, जै पाव second method, यह अपने कोल first method सी, identity वाला, second method, होना अपने को second method वाल करांगे, देखो, आपकी यह 5A plus 2, 5A plus 2, यह वाला जो expression है, यह अपने दोवरा लिखांगे, that is 5A plus 2, 5A plus 2, जो expression बच्या, यह अधी पैनली टरम, first देखगे, 5A, second term, second देखगे, किनना आगे, आपने कोल, 2, होन देखो, 5 into 5, 25A into A, एसकेर, देखो, first term नो, first term नो, multiply किता, 5 into 5, 25A into A, एसकेर, होन 5A नू 2 नल करना है, 5 2 जा, 10A नल, सेम आजेगा, क्योंकि इंगलिश वोड़ा, जो भ 10, नल किया गया, A, होन 2 नो, 2 नल, 2, 2 जा, 4, होन देखो, हमेशे, आप मिडल टरमनों की करांगे, दो नो, add करांगे, क्योंकि दो में किया है, like है, जो like होन गया, ताप है, आपने कोल, add कर दाएंगे, middle term, 10 and 10, first अपने को, same है, 25 भी इसके, 10A प्लस 10A, 20A प्लस किया गया, 4, that is our answer, देखो, दो में में थेड़ नल, अपने कोल, अंसूर कियाएगा, same आएगा, कोई मर्जी में थेड़ अप्लाई कर सकते, जिन्नू, identity याद है, ओ, identity वाला अप्लाई कर सकते, जिन्नू, नहीं याद हो, ये वाला में थेड़ अप्लाई कर सकते, next question, उस्तो बारा, 3 by 2, B part है, 3 by 2x, minus 2 by 3y, 3 by 2x, minus 2 by 3 of a y, देखो, दो में बिल्कुल सेम है, 3 by 2x, 2 by 3y, 3 by 2x, 2 by 3y, विचाले दोमा देखिया, minus, तापकी लिखांगे नू, 3 by 2x, minus 2 by 3y, दे, होल स्केर, क्योंकि दो में सेम हादा, पावर के निया आई टू, होन, identity की पड़ी से, आपका, a minus b दा हो स्केर, that is, a स्केर, minus 2ab, plus b स्केर, आपका पड़े है, a स्केर, minus 2ab, plus b स्केर, तेना चो, a किया है, a दी वैलु का 3 by 2, that is, 3 by 2x, दा स्केर, minus, होन, तिनना दी मल्टिप्लाई, 2 into, 3 by 2x, into 2 by 3 of y, देखो, तिनना दी मल्टिप्लाई करनी है, 3 by 2 आगया, 2 by 3 आगया, सब तो अगे किननों लिखता मैं, 2 नू, तिनना टरम दी मल्टिप्लाई कर उस्तो बाद, last दा स्केर, 2 by 3, y दा whole स्केर, होन, देखो, 3 दा स्केर, 9, 2 दा स्केर, 4, पूरे दा स्केर करना है, देखो, एक देखो, अपा पूरे देख पर स्केर पा रहा है, अलग-लग स्केर करांगे, 3 दा स्केर, 9, 2 दा स्केर, 4, x दा स्केर, x स्केर, होन, देखो, 2 न 3 cancel होगा, 2 null, 2 cancel होगा, 2 बच्या, x बच्या, and y बच्या, उस्तवा, 2 दा स्केर, 4, y दा स्केर, y स्केर, divided by 3 दा स्केर, कि नाया, 9, that is our final answer, अपा identity अप्लाई केती, a minus b दा whole स्केर, इस त्री के रला पांस्वर नो किया, find कर सकदे, next question, c part, c part अपने को 12x, minus 2, 12x, plus 2, देखो, मतलब किया है, दो में टरम सेम है, देखो, 12x, 2, 12x, 2, फर्क कित है, एक देखो, minus है, दुझे देखो, प्लस है, तपा के डिया identity अप्लाई कर देखो, a minus b, a plus b, which is equal to, a square minus b square, ता a दी value किनी अपने कोल, 12x, the square, ते b दी value किनी अपने कोल, 2, the square, 12x, the square, 144x, the square, 2, the square, 4, that is our final answer, पर देनो second method अल करोगे, ता सुखा याद रहेगा, देखो, second नो की करांगे, 12x, minus 2, 12x, plus 2, होँ देखो, किसे, एक नो दोबरा लिखांगे, मैं नो दोबरा लिख्या, एस expression नो, 12x, minus 2, 12x, minus 2, एक देखे किना आ गया, 12x, दुज्जे देखे किया आ गया, 2, क्योंकि देखो, question देवेच, आपड़ो, a नहीं लिखाया, identity use करो, अपड़ो, सिर्फ, the chef finds the product, ताप जो मर्जी method apply करांगे, अपड़ा question गलतरी जाएगा, जेता question देवेच लिख्या, using identities, फिर आपड़ो, identity यूज्ज करने है, जे question देवेच नहीं लिख्या, using, मतलब identity नहीं यूज करनी, जब कुछ भी नहीं लिख्या, सिद्धा लिख्या, find the product, ताप इस तरीके नड़, solve कर सकते है, क्योंकि कोई भी identity दा चक्करें देचा, नहीं पेंदा, हों देखो, 12 x 12, 144 x के, 12 2 जा, 24 x, 2 12 जा, 24 x, plus minus, minus, 22 जा, 4, हों देखो, एक minus दा है, एक plus दा है, तहीं दो में आप परच किया है, cancel, ताप final answer किया गया, 144 x के, minus किनना आ गया, 4, that is our answer, ताथ उसी without identity भी यूज कर सकते है, कोई question देवेच आपन कुछ नहीं given, identity यूज करनी है, या नहीं करनी, इंदे नाल्ग जो बाकी question है, तुझी खोद कर सकते हो, क्योंकि सारे same है, मतलब यूज करना, या आपन direct method यूज कर सकने है, तापके यह नो direct method यूज करांगे, like first question is, 3x plus 5y square, क्योंकि आपन कोई identity यूज करनों ने नहीं किया, जीदे heading देवेच लिख्या, उसी using identity, तापके यूज की करांगे, दो वर लिखांगे, 3x plus 5y, बाकी जिनने identity नाल करना है, वह identity नाल भी कर सकते हैं, क्योंकि उपर मैं समझा चुक्या, पावर दो आता मैं दोबरा लिखा, किसे एक expression दोबरा लिखांगे, 3x plus 5y, 3x plus 5y, इननों मैं दोबरा लिखा, एक एथे लिखता, एकड़ एथे लिखता, जो बाकी बचिया, that is 3x, इदर की बचिया अपने कोड़, 5y, now 3x3, 9x square, 5 3 जा, 15xy, 5 3 जा, 15xy, 5 5 जा, 25 y square, simple multiply किती है, first new, firstner, first new, secondner, first new, firstner, first new, secondner, देखो, xy, xy, एदो में केड़िया टर्म है, like term है, तैदो में क्या उन गया, add उन गया, that is, 9x square, plus 30xy, plus 25y square, that is our final answer, या तुसी identity नाल भी swallow कर सकते हो, जेना question नहीं लगे जाना, identity नाल तुसी, जे थोड़ी भी identity पर लिगे तो सारा गलत हो जेगा, पर इत्थे कि या तुसी सारा multiply करना है, binomial नो, monomial नल करना है, ओके, next, एक और problem swallow कर दे हैं, कोई minus swallow कर दे हैं, 2p minus 3, c part है, 2p minus 3 minus, 2p by 3 minus 12 whole square, 2p by 3 minus 12 whole square, ता पहिनों भी की लिखांगे, दो बार, 2p by 3 minus 12, 2p by 3 minus 12, ता होण किसे एक expression दोगरा, 2p by 3 minus 12, 2p by 3 minus 12, ता एक देग्यापा की लिखांगे, 2p by 3, 2p by 3, दोज्य देग्यापा की लिखांगे, minus 12, होण multiply करो, 2, 2 जा, 4p square by 3, देखो, 2 नो, 2 नाल कीती, 4p नो, p नाल कीती, p square 3 नो, 3 नाल कीता, नाई, होण, एन्नु इंदे रल करो, तेहन देखले लेपा 1 लगालांगे, ओके, कोस्टन नो, simple नाल लिखांगे, होण multiply हुंदिया, ता numerator दी, numerator नल हुंदिया, denominator दी, denominator दी, denominator नल, 2 इंटो 12, 24, 3 इंटो 1, 3, 24p by 3, सेम इथे, 12 इंटो 2, 24p divided by 3, minus minus plus, that is 144 by 1, 12 जा 144, 1 इंटो 1 किनना हो गया, 1, इन्नु कैंसल करो, 8p, इन्नु कैंसल करो, इन्नु कैंसल करो, इन्नु किनना हो गया, 8p, पहला सेम, 4p स्केर, by 3, सोरी 9, by mistake रहे गया, होण देखो, minus 8p, minus 8p, that is minus 16p, minus 8p, minus 8p, 2 में minus होंता, plus होंता, पर sign का दा लगदा, minus ता, उसतो बाद किया गया, 144, that is our final answer, सोरी थे, mistake नाल 3 लिख्या गया सी, सो 3, 3 जा किनना होंता है, 9 होंता है, that is our final answer, एक और question सॉल्व कर देखो, लाइक अपने कुल क्वेस्टेन है, h part, x plus 17, x minus 17, देखो, एक औरा प्लस है, एक औरा माइनस है, तापा किसे एकड़ो लिखा गए दोगरा, मैं लिख्या, x minus 17, x minus 17, एक देखे x आगया, दुज्य देखे किया आगया, प्लस दा, 17, minus वाले नो मैं repeat कीता, दोगरा, जो बक्की बच्या होंदी, first term, first expression देखे, second term, second देखे, now x into x, x केर, minus 17 into x, minus 17x, plus 17 into x, plus 17x, minus plus, minus 17 into 17, 289, होंदी देखे, एक minus एक plus है, तापस चैंसल, so final answer is x केर, minus 289, that is आवर final answer, I hope तो नो समझा रहा है, उस्तो बाद, एक और इस पार दा question अपने को, 2x स्केर, हाई पार्ट है, plus 1 दा होल स्केर, देखो, 2x स्केर, plus 1 दा होल स्केर है, तापकी लिखांगे, 2x स्केर, plus 1, 2x स्केर, plus 1, क्योंकि पावर 2 है, ता मैं दोबरा लिखेना हूँ, और एक expression नों मैं दोबरा repeat करूंगा, 2x स्केर, plus 1, 2x स्केर, plus 1, जो बाक्की बाच गया, अन्दी फास्ट टारम, फास्ट देखगे, तो सैकेंड टारम हा, सैकेंड देखो, 2 x 2, 4 x स्केर, x स्केर, x स्केर, 2x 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 स्केर, 1 स्केर, 2x स्केर, 1 स्केर, 1 स्केर, 2x स्केर, 1 स्केर, 2x स्केर, 1 स्केर, 2x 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 स्केर, he that total किनने होगे है सिर्फ कॉफिशेंट आड ओंदे ने याद रखना सिर्फ कॉफिशेंट आड ओंगे two to two किनने होगे four x square किया जएगा same plus one that is our final answer and four x power four plus four x square plus one last question last part evaluate evaluate जा मतलब अब वेल्यू फाइंड करनी है थर्ड इवेल्यू इड़ चपा की करांगे लाइक फर्स्ट क्वेस्टन है थाउजंड सेवन इंटू नाइन नाइन टी थ्री थाउजंड सेवन इंटू नाइन नाइन टी थ्री थाउजंड सेवन ज्याद है थाउजंड सेवन ज्याद है देखो हजा आरतों किन्ना ज्याद है सत एक हजा आरतों किन्ना कट है सत एक हजा आरतों सत ज्याद है एक हजार को किया है साथ काट तप सेब मेथड अपलाई करांगे किसे एकड़ों दोब्रा लिखांगे माइनस सैमन माइनस सैमन जो बाकी बाचिगांगा फस्ट अगे दुझा सैमन आगे ना थाउजड इन्टो थाउजड एक देपी थेamour जिरू आगे तोटलाँ छह जिरू है थाउजड इन्टो सैमन सैमन थाउजड ईन्टो थाउजड ब्लक माइनस माइनस सैमन सैमना आ घया 49 और ये दो में टर्म मापस्ट की हो गिया cancel बाक्की लूँ की कार सकते तुसी minus करके खुद लेख सकते यह थे किया minus करके लिखना ok minus solo करना और जिन्ने भी question रहेगे मैं सारे हिंट दोँगा तुसी खुद देना और solo करना मैं सारे हिंट लेख देना लेख second question है B ते कमेंट जरूर दसना अंसवर किन्ने किन्ने आए 78 into 82 होन देखो 80 दो किन्ना कट है 2 कट है 80 दो किन्ना जाद है 2 तब आप इन्नों की लेख सकते है 80 minus 2 and 80 plus 2 इन्नों खुद दगके तुसी किया solo करना same method apply करके किसे एकनों repeat करके दुझ्जे नूँ एक दुझ्जे दे बाहर लगके ok c part c part है मेरे कोड 88 square minus 12 square देखो इत्थे केड़ी है identity apply करांगे आप दो माद योग पर square विचाड़े minus देखो दो माद योग पर square है विचाड़े minus है that is equal to एक कोरां plus एक कोरां minus एक पैलिवरी question आया था मैंनों पूरा कर देना दो माद योग पर square होवे विचाड़े minus होवे तो एक कोरां plus लिखांगे एक कोरां minus किन्ना बन गया 88 plus 12 and 88 minus 12 एक कोरां plus आगे एक कोरां की आगया minus होँ देखो 88 ज़द 12 जोड़ांगे ता किन्ना बन गया 100 88 ज़द 12 गया 76 ता अंस्वर किन्ना आगया 76 100 that is our final answer पैलिवर question आया ता मैनू complete करता तो आन रखना दो माद योपर square है विचाले किया minus ता final answer किन्ना आया 76 100 उस्त बाद D part 499 नू की लिखांगे आपड़ 500 minus 1 ता यहनू दोबरा लिखलोगे 500 minus 1 500 minus 1 उस्त बाद नू किया solve करना है उस्त बाद E part 103 into 96 103 into 96 ता यहनू अपड़ कि मैं solve करना है देखो यहनू solve करली देखो 100 तो किन्ना जाद है 100 plus 3 that is 100 minus 4 उस्त बाद किसे एकनो repeat करके जिवे इस तरह लिखना है एक देखे 100 आगया दुझे देखे plus कि आगया 3 तो यहनू solve खुद कर सकदे उस्त बाद F part F part अपने कोल किया 256 square ता देखो यह आपएनू 200 plus 5 लिख देआ ता सेम पंगाया अपने कोल ता पाइनू की लिखांगे 250 plus 6 दा whole square देखो 250 देवे जे पाद 6 एड कर देकना मनेंगा 256 whole square ता होना पाइनू की लिख सकदे हां दो बरा लिख सकदे हां अपाइनू की लिखांगे 250 plus 6 and 250 plus 6 उस्तो बाद उसी नो खुद सॉलव करना है उस्तो बाद G part G part है मिरेकोल 723 square minus 23 square होन देखो 2 माद उपर square विचाड़े minus ता होना पाइनू की लिखांगे एक कोरा प्लस लेख दांगे दुजी बर की लेख दांगे minus ओके इथे किना बन गया 746 इथे किना आ गया 700 होन मल्टिप्लाइ करके दू आंसर लेख सकदे देखो 2 माद उपर square है विचाड़े minus एक कोरा प्लस आएगा एक कोरा की आएगा minus आएगा उस्तों बाद h part h part है मिरेकोल 406 into 394 होन देखो यह 400 तो 6 जादा है 400 तो 6 कट है तक कि में लिखांगे 400 प्लस 6 400 माइनस 6 ओके यह वाला को उस मेथड़ भी अपलाई कर सकदे उपर नू जा सकदे that means एक कोरा प्लस एक कोरा माइनस तो तुस एक कोर मेथड भी ला सकदे एंदा square minus 6 ता square यह स्तरीक के नाट बेनू किया solve कर सकदे उस्तों बाद i part 105 square minus 99 square दो मादेव पर square विचाले माइनस देखो दो मादेव पर square है विचाले माइनस है तक कि मैं लेकसा देव 105 प्लस 99 100 5 minus 99 यह किना बाणें गया 204 इंटो 6 multiply कर क्या अपा अंसर लिखना है इस दिन आलिया pre-exercise 7.5 खतम होई मैं लास्ट पार दे सरफ hint देती है ना नो खुद सौलब करना है तक कमेंट वे जरूर दसना है भी तो डांसर है किना आया सारी question दा तो तुसी इनू complete जरूर करना है 7.5 exercise नू जे identity नाल कर सक देव identity नाल कर लो जे नहीं करना तो simple जो method तो नो खाया है कि second रपीट करके तो जो दुझा expression पहली term first देगे second term second देगे रखके कर सक देव Hello students Today we will discuss exercise 7.5 of class 8 chapter name is algebraic expression before starting the exercise first of all we will see some identities that are very important identities first identity is a plus b whole square पहली identity आपने को a plus b the whole square तो सब तो बना देखो इन्दा फॉर्मूला कि इन्दा a square plus 2ab plus b square देखो ये फॉर्मूला है पर आपने प्रूफ देखांगे बना कि में देखो a plus b दा उल्सकेर नों आपकी लेख साद है a plus b a plus b क्योंकि पावर 2 है ताप आप इन्दा दोबरा लिखांगे हों देखो केसे एक टर्म नों आपका दोबरा लिखांगे now a into a a square a into b a b a into b a b b into b b square मतलब ये binomial है ये monomial है binomial नों monomial नाल मल्टिप्लाइ करके बन गया इदर भी binomial नों monomial नाल मल्टिप्लाइ करके बन गया देखो ए दो में like term है square a b थे a b किना है अपने कोड़ा 2 a b plus b square that is the proof of first identity a plus b whole square is equal to a square plus 2 a b plus b square जिन्हों याद नहीं रिंदा वो simple त्रीके राल कर सगदा है पहला पहले दा square फिर तिनादी multiply 2 a b फिर लास्ट दा square ओके उस तो बाद second identity second is a minus b whole square that is equal to a square minus 2 a b plus b square अपने अपने प्रोफ ही देख देख देए a minus b a minus b power 2 है था मैं दोबरा लिखे और किसे 1 और मैं दोबरा लिखूँँगा मानलो ऐस पूरे expression और मैं दोबरा लिखे a minus b a minus b देखो जो पहला expression है इन्हों मैं दोवरा लिख लिया जो दुज़ा expression बचया इन्दी पहली term first expression देखे दुज़ी term दुज़ी expression देखे now a into a a scale a into minus b minus a b a into minus b minus a b minus minus plus देखो एदो वे like term है तो नुक शुरू तो इस chapter तो पहला दस्या सी पि हमेशा like term इस chapter वे जाप पड़ा सी सिर्फ like term add on गया a b ते भी किनिया हो गया 2 a b that is minus 2 a b plus b square that is the proof of second identity next third identity 10 identity आपा use करांगे पूरी chapter देविच sorry पूरी exercise देविच third is a minus b a plus b that is equal to a square minus b square देखो एक औरा plus है एक औरा minus है एक औरा plus है ता identity की बांग दिये दो मादे उपर square ते विचाले minus proof देख दिया पांदा a minus b a plus b मैं किसे एक expression दो दोबरा लिख्या a minus b and a minus b देखो जो पहला expression है नो मैं दोबरा लिख्या जो दुझा expression है यंदी पहली तरम पहले देखे दुझी तरम दुझे देखे now a into a a square a into minus b minus a b b into a plus a b plus minus minus b into b b square होँ देखो एक minus एक plus है दो मैं लाइक क्या दापस्ट की होगे cancel so formula is a square minus b square यह तेन identity है यह तेन identity नो यूज कर गया आपके पूरी exercise नो solve करना है जी identity नहीं अप्लाई करनी तह यह वड़ा method आपका apply कर सकते है देखो first part exercise exercise the first part अपने को find the product find the product अपा प्रोड़क्ट पता करना है दो binomial देखो a part equal 5a plus 2 and 5a plus 2 देखो नो दो तरीके नो करांगे अपा एक identity दी help null एक का पजिवें के proof किते है उस दी help null जो मतलब कमजोर बच्चे जनन मैच स्थोड़े का टेंटरस्ट है तो second method apply करना है जनन identity याद है होगे first method apply कर सकते है देखो दो में अपने को सेम है ता पावर किननी लेख सकते है आपा दो देखो एक पावर हैं दी है एक हैं दी है तक किनना हो गया power 2 और apply करो आपा की पड़े आसी a plus b whole square that is a square plus 2ab plus b square आपा ही पड़े आसी a plus b whole square a square plus 2ab plus b square ता इंदा की बन गया अपने कोल a अपने कोल किनना है 5a पहले दा square फिर तिरना दी multiply 2ab 2 into 5a into 2 देखो a दी value किननी है 5a ते b दी value किननी है 2 उसते बाद last वाले दा square b square that is 2 दा square 5a दा square 25a square 5 तो जा 10 10 तो जा 20a उसते बाद 2 दा square that is 4 that is our answer जे अपने कोल first method सी identity वाला second method और अपने कोल second method वाल करांगे देखो अपने की यह 5a plus 2 5a यह वाला जो expression है यहनू आपने दोवरा लिखांगे that is 5a plus 2 5a plus 2 जो expression बच्या यहनुदी पैनली टरम first देखगे 5a second term second देखगे किनना आगे आपने कोल 2 हों देखो 5 into 5 25 a into a a square देखो first term नो first term नो multiply किता है 5 into 5 25 a into a a square हों 5a नो 2 null करना है 5 2 जा 10 a null सेम आजेगा क्योंकि इंगलिश ओड़ा जो भी मतलब letter हुंदा हो सेम आजेंदा है उसते बाद 2 नो 5 5 5 2 जा 10 नल किया गया है हों 2 2 2 जा 4 हों देखो हमेशे आप मिडल टरमनों की करांगे दो नों add करांगे क्योंकि दो में किया है लाइक है जे लाइक ओन गया ता आपने हम एड़ कर देंगे मिडल टरमनों 10 and 10 फास्ट अपने को सेम है 25 भी इसके 10a प्लस 10a 20a प्लस किया गया 4 that is अवर आंसर देखो दो में अपने को आंसर कियाएगा सेम आएगा कोई मर्जी मेथड अप्लाई कर सकते है जिन्नों identity याद है ओ identity वाल अप्लाई कर सकते है जिन्नों नहीं याद हो यह वाला मेथड अप्लाई कर सकते है नेक्स्ट कॉस्चन उस्तों बारा 3 by 2 बी पार्ट है 3 by 2 x minus 2 by 3 y 3 by 2 x minus 2 by 3 of y देखो दो में बिल्कुल सेम है 3 by 2 x 2 by 3 y 3 by 2 x 2 by 3 y विचाले दो मां देखिए है minus तापकी निखांगे नूं 3 by 2 x minus 2 by 3 y दी होल स्केर क्योंकि दो में सेम आदा पावर के निया है 2 होन अडेंटिटी की पड़ी से आपका a minus b दा हो स्केर that is a square minus 2ab plus b square आपका पड़ी से a square minus 2ab plus b square तेना चो a की है a दी वैल्यू का 3 by 2 that is 3 by 2 x दा स्केर minus होन तिन्ना दी multiply 2 into 3 by 2 x into 2 by 3 of y देखो तिन्ना दी multiply करनी है 3 by 2 आ गया 2 by 3 आ गया सब तो अगे के नूं लिखता मैं 2 नूं तिन्ना टर्म दी multiply कर दो उस्ता बाद last the scale 2 by 3 y the whole scale होन देखो 3 the scale 9 to the scale 4 पूरे the scale करना है देखो एक देखो पूरे देखो पूरे देखो पर scale पार रहे है अलग-लग scale कराँगे 3 the scale 9 to the scale 4 x the scale x scale होन देखो 2 नल 3 cancel, टुपर की बचया के 2 बचया, नाल X बच गया, नाल की बच गया, Y क्योंकि 3 नल 3 cancel होगा, 2 नल 2 cancel होगा, 2 बचया, X बचया और Y बचया उसतवा 2 दा स्केर, 4, Y दा स्केर, Y स्केर, divided by 3 दा स्केर के नाया, 9 that is our final answer, अपा identity अप्लाई केती, A minus B दा होगा, इस त्रीकर अपाणसर नूग किया, find कर सकदे, next question, C part, C part अपने को 12X, minus 2, 12X plus 2, देखो, मतलब किया है, दो में टरम सेम है, देखो, 12X, 2, 12X, 2, फरक कित्या, एक देखगे, minus है, दुझे देखगे, plus है, ता आपा के डिये identity अप्लाई कर देखगे, A minus B, A plus B, which is equal to, A square minus B square, ता A दी value किनी अपने कोल, 12X दा square, ते B दी value किनी अपने कोल, 12X दा square, 144X square, 2 दा square, 4, that is our final answer, पर देनो second method करोगे ता सुख़ा याद रहेगा, देखो, second नों की करांगे, 12X minus 2, 12X plus 2, होन देखो किसे एक नों दोबरा लिखांगे, मैं नों दोबरा लिख्या, एस expression नों, 12X minus 2, 12X minus 2, एक देखगे किना आगया, 12X, दुझे देखगे किया आगया, 2, क्योंकि देखो, question देवेच आपड़, A नी लिख्या आया, identity use करो, अपड़ सिर्फ the chef finds the product, ताप जो margin method apply करांगे, अपड़ा question गलतरी जाएगा, जेता question देवेच लिख्या using identities, फिर आपड़ आपड़ identity यूज करनी है, जे question देवेच नहीं लिख्या using, मतलब identity नहीं use करनी, जब कुछ भी नहीं लिख्या, सिद्धा लिख्या find the product, ताप इस तरीके नढ़ा solve कर सकते है, क्योंकि कोई भी identity दा चक्करन देचा नहीं पेंदा, हों देखो, 12 into 12, 144x के, 12 to 24x, 2 to 12 जा, 24x, plus minus, minus, 22 to 4, हों देखो, एक minus दा है, एक plus दा है, तहीं दो में आप परच किया है, cancel, ताप final answer किया गया, 144x के, minus किनना आ गया, 4, that is our answer, ताप उसी without identity भी यूज़ कर सकते हो, कोई question देवेच आपन कुछ नहीं given, identity यूज़ करनी है, या नहीं करनी, इन्दे नाल दे जो बाकी question है, तुझी खोद कर सकते हो, क्योंकि सारे same है में तिनना identity यूज़ करता है, और आपा second part follow कर दे, expand, the following, expand मतलब यूज़ खोल के लिखना, पर इत्थे भी नहीं लिख्या पर using identity करना है, या आपा डिरेक्ट मेथड यूज़ कर सकते हैं, तापा कि यूज़ यूज़ करांगे, like first question is, 3x plus 5y square, क्योंकि आपन कोई identity यूज़ करनों ने नहीं किया, यूज़ है heading दे बेच लिख्या हम दो using identity, तापा इनकी करांगे, दो बर लिखांगे, 3x plus 5y, बाकी जिनने identity नाल करना है, बाकी जिनने identity नाल भी कर सकते हैं, क्योंकि उपर मैं समझाए थू क्या, पावर दो गाता मैं दोबरा लिख्या, किसे एक expression दोबरा लिखांगे, 3x plus 5y, 3x plus 5y, इननों मैं दोबरा लिख्या, एक एथे लिखता, एकड़ एथे लिखता, जो बाकी बचिया, that is 3x, इदर की बचिया अपने कोड़ा, 5y, now 3x3, 9x स्केर, 5 3 जा, 15xy, 5 3 जा, 15xy, 5 5 जा, 25 y स्केर, simple multiply किती है, first new, firstner, first new, secondner, first new, firstner, first new, secondner, देखो, xy, xy, एदो में केड़िया टरम है, like term है, तैदो में क्यों गया, add गया, that is 9x केर, plus 30xy, plus 25y स्केर, that is our final answer, या तुसी identity नाल भी solve कर सकते हो, जेना question नहीं लगे जाना, identity नाल तुसी, जे थोड़ी भी identity पर लगे तो सारा गलत हो जेगा, पर इत्थे कि या तुसी सारा multiply करना है, binomial नो, monomial नल करना है, ओके, next, एक और problem solve करते हैं, कोई minus solve करते हैं, 2p minus 3, c part है, 2p minus 3 minus, 2p by 3 minus 12 whole square, sorry, 2p by 3 minus 12 whole square, ता पहिनों वी की लिखांगे दो बार, 2p by 3 minus 12, 2p by 3 minus 12, ता होण किसे एक expression दो गरा, 2p by 3 minus 12, ता एक जग्यापा की लिखांगे, 2p by 3, दुझे जग्यापा की लिखांगे, minus 12, होण multiply करो, 2, 2 जा, 4p square by 3, देखो, 2 नू 2 नाल कीती, 4p नू P नाल कीती, p square 3 नू 3 नाल कीता, नाई, होण n वी लिखांगे, तेहन देखले लिखांगे, ता होण देखले लिखांगे, क्वेस्टन नू simple बना लिखांगे, होण multiply हुंदिया, ता numerator दी numerator नल हुंदिया, denominator दी, denominator नल, 2 इन्टो 12, 24, 3 इन्टो 1, 3, 24p by 3, सेम एथे, 12 इन्टो 2, 24p divided by 3, minus minus plus, that is 144 by 1, 12 जा 144, 1 इन्टो 1 किनना हो गया, 1, इन्हों कैंसल करो, 8p, इन्हों कैंसल करो, इन्हों किनना हो गया, 8p, पहला सेम, 4p स्केर, by 3, सोरी 9, by mistake रहे गया, हों देखो, minus 8p, minus 8p, that is minus 16p, minus 8p, minus 8p, दो में minus होंता, plus होंता, पर sign का दा लगदा, minus ता, उसतो बाद किया गया, 144, that is our final answer, सोरी इसे mistake नाल 3 लिख्या गया सी, सो 3, 3 जा किनना होंदा है, 9 होंदा, that is our final answer, एक और question स्वालव कर देखो, लाइक अपने को लो question है, h part, x plus 17, x minus 17, देखो, एक औरा plus है, एक औरा minus है, ता पाकिसे एकड़ो लिखा गए दोबरा, मैं लिख्या, x minus 17, x minus 17, एक देखे x आगया, दुज़ देखे किया गया, plus 17, minus वाले इन्हों मैं repeat कीता, दोबरा, जो बक्की बच्या होंदी, first term, first expression देखे, second term, second देखे, now x into x, x केर, minus 17 into x, minus 17x, plus 17 into x, plus 17x, minus plus, minus 17 into 17, 289, हों देखे, एक minus है, एक प्लस है, ता अपस्च चैंसल, so final answer is x केर, minus 289, that is our final answer, I hope तो नों समझा रहा है, उस्तो बाद, एक और, एस पार दा question अपने को, 2x स्केर, हाई पार्ट है, plus 1 दा होल स्केर, देखो 2x स्केर, प्लस दा होल स्केर है, तपकी लिखांगे, 2x स्केर, प्लस 1, 2x स्केर, प्लस 1, क्योंकि पावर 2 है, तह मैं दोबरा लिखे नू, और एक expression नों मैं दोबरा repeat करूंगा, 2x स्केर, प्लस 1, 2x स्केर, प्लस 1, जो बाकी बच गया, और फर्स्ट टार्म, फर्स्ट देख गे, तह सेकेंड टार्म हा, सेकेंड देख, हों देखो, 2x केर, इंतु X केर, एक्स पावर हा, 2xосेक न कहला है, किन्ते होतला है, 4, 2xसकेर, इंतु 1, तह सेम हागय है, 2x केर, 1 इंतु 2x सेकर, तह 2x सकेर, एक turkey, 1 इंतु 1, किन्ते होतला है, 1, हों देखो ए दो में टर्म की आपस लाइक है क्योंकि एंदे कोल भी x d power 2 है तो टोटल किनने होगे सिर्फ coefficient add होंगे याद रखना सिर्फ coefficient add होंगे 2 ते 2 किनने होगे 4x square किया जेगा same plus 1 that is our final answer 4x power 4 plus 4x square plus 1 last question है last part evaluate evaluate दा मतलब आ value find करनी है third evaluate चपा की करांगे like first question है thousand seven into nine ninety three thousand seven into nine ninety three तो देखो ए किनना ज्याद है thousand तो हों seven ज्याद है देखो हजा आरटो किनना ज्याद है स्थ ए हजा आरटो किनना कट है स्थ एक हजा आरटो सथ ज्याद है एक हजा आरटो की है स्थ कट है तपा same method apply करांगे किसे एक कड़ों दोबरा लिखांगे माइनस सैमन माइनस सैमन जो बाक्ती बाचिगा हुँगा फस्ट अगे दुज्जा सैमन आगे now 1000 इन्टू 1000 एक दे पिछे किन्या जीरो आगे है टोटला 6 जीरो 1000 इन्टू 7 7000 7 इन्टू 1000 7000 प्लस माइनस माइनस 7 7 जाके ना आगे है 49 अगे यह दो में टर्मा पस्ट की होगी है cancel बाक्ती नूँ की कर सकते तुसी माइनस करके खुद लेख सकते यह थे किया माइनस करके लिखना है माइनस करके नूँ खुद नूँ की जिनने में क्वेस्टन रहेगे मैं सारें चेंट दोँगा तुसी खुद देना नूँ सॉलो करना है मैं सारें दी हिंट लेख देना लेक सेकिंड क्वेस्टन है बी ते कमेंट चेंट जरूर दसना अंसवर किन्ने किन्ने आए 78 इंटू 82 हुन देखो 80 दो किन्ना कट है 2 कट है 80 दो किन्ना जाद है 2 ताप यहनों की लेख सकते हैं 80 माइनस 2 एंड 80 प्लस 2 यहनों खुद दग्गे तुसी किया सॉलो करना है सेम मैथट अपलाई करके किसे एक नू रपीट करके दुझे नू एक दुझे दे बाहर लेख के सी पार्ट सी पार्ट है मेरे कोल 88 स्केर माइनस 12 स्केर देखो एथे के डिये डेंटिटी अपलाई करांगे आपा 2 माद योपपर स्केर विचाले माइनस देखो 2 माद योपपर स्केर है विचाले माइनस है that is equal to 1 कोराँ प्लस 1 कोराँ माइनस ए पहली वरी कोस्तन आया था मैनों पूरा करदे न दो माद योपपर स्केर होवे विचाले माइनस होवे ता एक पुराँ प्लस लिखांगे एक पुराँ माइनस किन्ना वण गया 88 प्लस 12 and 88 माइनस 12 एक पुराँ प्लस आगे एक पुराँ की आगया माइनस होन देखो 88 ज़़ो 12 ट्वेलब जोड़ांगे ता किन्ना वाण गया 100 88 ट्वेलब गया था 76 ता अंस्वर किन्ना आगया 76 100 that is our final answer पैली वर कोश्चन आया ता मेनू complete करता त्या आन रखना दो माद युपपर स्केर विचलेगी है माइनस ता final answer किन्ना आगया 76 100 उस्तो बाद D पार्ट होणवाई सिर्फ हेंट लिखने है सारी कोश्चन हो थी D is 499 स्केर 499 नुकी लिखांगे आपड 500 माइनस 1 तैन्नो दोवरा लिखलोगे 500 माइनस 1 500 माइनस 1 उस्तो बाद इन्नो किया स्वालव करना है उस्तो बाद E पार्ट 103 इन्टू 96 103 इन्टू 96 तैन्नो दपके मैं स्वालव करना है देखो इन्नो स्वालव करना है देखो 100 तो किन्ना जादा है 100 प्लस 3 that is 100 माइनस 4 उस्तो बाद इन्नो कि सेक्णो रुपर पीड करना है कि जिवे इस तरह लिखना है एक देख दुद्धिया खुद कर सकते उस्तो बाद F 250 जिवे आप आन्नो 200 प्लस चे पंजा लेख देया ता सेम पंगाया अपने को ता पैनू की लिखांगे 250 प्लस 6 दा फोल स्केर देखो 250 देवे जेपा 6 एड कर देख इन्ना मनेगा 256 फोल स्केर ता होना आप आनू की लिख सकदेया दो बरा लिख सकदेया आप आनू की लिखांगे 250 प्लस 6 एड 250 प्लस 6 उस्तो बाद उसी नो खुद स्वलव करना है उस्तो बाद जी पाइट जी पाइट है मिरेकोल 723 स्केर माइनस 23 स्केर और देखो दो माद उपर स्केर विचाड़े माइनस ता अपा क्वस्तन सौलव किता सी उस्तो बाद 88 वड़ा तेनु अपा की लिखांगे एक कोरा प्लस लेख दांगे दुजी बार की लेख दांगे माइनस ओके इथे किना बन गया 746 इथे किना आगया 700 और मल्टीप्लाई करके दू आंसर लिख सकते देखो दो माद उपर स्केर है विचाड़े माइनस एक कोरा प्लस आएगा एक कोरा की आएगा माइनस आएगा उस्तो बाद एच पार्ट है एच पार्ट है मेरेकोल 406 इन्टू 394 हों देखो यह 400 तो 6 ज्यादा है 400 तो 6 कट है ता के में लिखांगे 400 प्लस 6 400 माइनस 6 ओके ता यह वाला कोस मेथड भी अपलाई कर सकते उपर नू जा सकते हो एक कोरा प्लस एक कोरा माइनस ता तुस्स एक कोर मेथड भी ला सकते हो एन्दा स्केर माइनस 6 स्केर एस तरी के नाड़ भी नू किया सौलव कर सकते उस्तो बाद आई पार्ट 105 स्केर माइनस 99 स्केर दो मादे पर स्केर विचाले माइनस देखो दो मादे पर स्केर है विचाले माइनस है तके में लेख सकते हो 105 प्लस 99 105 माइनस 99 यह किनना बने गया 204 x 6 multiply करके आपा अंस्वर लिखना है इस दिन आ लिए अपनी एक्सरसाइज 7.5 खत्म होई मैं लास्ट पार दे सिर्फ हिंट देती है नो खुद स्वालब करना है तो कमेंट वे जरूर दसने भी तो डांसर है किनना है सारी क्वेस्टिन दा ते तुसी इन किंट रमा सेकिन देगे रहके सलोब कर सक दिए हलो students today we will discuss exercise 7.5 of class 8 chapter name is algebraic expression before starting the exercise first of all we will see some identities that are very important identities first identity is a plus b whole square पहली identity है अपने कोल a plus b whole square तो सब्तों पर देखो इन्दा formula कि इन्दा a square plus 2ab b square देखो यह formula है पर आपने प्रूफ देखांगे बणया के में देखो a plus b whole square नो आपकी लेख साद है a plus b a plus b क्योंकि power 2 है ता आप इन्दों दोबरा लिखांगे हम देखो किसे एक टर्म आपका दोबरा लिखां किसे एक expression आपका दोबरा लिखांगे ए प्लस b a plus b मनलो एस expression में दोबरा लिखांगे जो यह बच गया इन्दी पहली टर्म फस्ट देखेंगे सेकेंड टर्म सेकेंड देखेंगे आ अइंटो ए A square अंटो बी ए बी मतलब ए बाईनोमियल है और मॉनोमियल ना लो मॉनोमियल करके बढ गया इदर भी बाईनोमियल को मॉनोमियल करके अबढ गया देखो ए दो में लाइक टर्म है so a square a b थे a b किना है अपने कोला 2 a b plus b square that is the proof of first identity a plus b whole square is equal to a square plus 2 a b plus b square जिन्नों याद नहीं रिंदा वो simple trickle कर सकदा है पहला पहले दा square फिर तिन्ना दी multiply 2 a b फिर last दा square ओके औस तो बाद second identity second is a minus b whole square that is equal to a square minus 2 a b plus b square होड़ा परेंदा पुरुफ ही देख देख दे, A-B, A-B पावर दव यो तो मैं दोब्रा लिख्या होड किसे एक नूमें दोब्रा लिखूंगा मालनलोग इस पूरे एक्सप्रेशन नूमें दोब्रा लिख्या A-B, A-B देखो जो पहला expression है, इन्हों मैं दोवरा लिख लिया, जो दुझा expression बचया, इन्दी पहली term, first expression देखे, दुझी term, दुझी expression देखे, now, a into a, a square, a into minus b, minus a, b, a into minus b, minus a, b, minus minus plus, that is b square, देखो एदो वे like term है, तो नोग शुरू तो इस chapter तो पहला दस्या सी, पि हमेशा like term, इस chapter बेज़ा पपड़ा सी, सिर्फ like term add on गया, a, b, ते भी किन्या हो गया, 2 a, b, that is minus 2 a, b, plus b square, that is the proof of second identity, next, third identity, तेना identity आपा यूज करांगे, पूरी चेप्टर देविच, सरी, पूरी exercise देविच, third is, a minus b, a plus b, that is equal to, a square minus b square, देखो, एक को रा plus है, एक को रा minus, एक को रा plus है, ता identity की बांग दिये, दो मादियो उपर square ते विचाले, minus, proof देख देख दिया आपा हैंदा, a minus b, a plus b, मैं किसे एक expression नों दोबरा लिखिया, a minus b, and a minus b, देखो, जो पहला expression है नों मैं दोबरा लिखिया, जो दुज़ा expression है, एंदी पहली तरम, पहली देखे, दुज़ी तरम, दुज़े देखे, now a into a, a square, a into minus b, minus a b, b into a, plus a b, plus minus, minus b into b, b square, हों देखो, एक minus, एक plus है, दो मैं लाइक है, दापस्ट कियोगे, cancel, so formula is a square minus b square, एक तेन अडेंटिटी है, एक तेन अडेंटिटी नों यूज़ कर गया, पाकि ये पूरी exercise नो, solve करना है, जे अडेंटिटी नहीं अप्लाइ करनी, तह ये वड़ा method अप्लाइ कर सकते हैं, देखो, first part, exercise the, exercise the first part, अपने को, find the product, find the product, अपा product पता करना है, दो binomial देते हैं, एपाइट अपने को, 5 a plus 2, and 5 a plus 2, देखो, दो तरीके अडेंटिटी नो करांगे, अपा, एक identity दी help ना, एक अपा जिवेंगे, प्रूफ कीते हैं, उस दी help ना, जो मतलब कमजोर बच्चे है, जिनना मैच स्थोड़े काट इंटरस्ट है, तो second method अप्लाइ करना है, देखो, दो में अपने को सेम है, तब पावर किननी लिख सकते हैं, दो, देखो, एक पावर हैंदी है, एक हैंदी है, तो किनना होगे, पावर टू, प्लस 2AB प्लस B सकेर, तो हैंदा की बन गे अपने कोल, ए अपने कोल किनना है, 5A, पहले दा सकेर, फिर तिनना दी multiply, 2AB, 2 इंटू 5A इंटू 2, देखो, A दी वेल्यू किननी है, 5A ते B दी वेल्यू किननी है, 2, उस तो बाद, लास्ट वाले दा सकेर, B सकेर, that is 2 दा सकेर, पुस्त वाद, 2 दा सकेर, that is 4, जै अपने कोल, फर्स्ट मेथड सी, अडेंटिटी वाला, सैकिन मेथड, होना अपने इनू सैकिन मेथड दाल करांगे, देखो, अपने की है, 5A, प्लस 2, 5A, प्लस 2, ये वाला जो एक्स्प्रेशन है, येनू अपने दोवरा लिखांगे, that is 5A, प्लस 2, 5A, प्लस 2, जो एक्स्प्रेशन बच्या, येनुदी पैनली टरम, फर्स्ट देखे, 5A, सैकिन टरम, सैकिर देखे, किना आगे, अपने बोला, 2, होन देखो, 5 इन्टो 5, 22A, ये को फर्स्ट टरम नो, फर्स्ट टरम नो, मुल्टिप्लाइ किता, 5 इन्टो 5, 25 25A, 2A, सैकिर, होन 5A नो, टू नल करना है, 5 टू जा, 10A नल, सैम आज़ेगा, क्योंकि इंगलिश ओड़ा, जो भी मतलब लेटर होंदा हो, सैम आज़ेगा, उस तो बाद 2 नो, 5 नल, 5 टू जा, 10, नल किया गया, A, होन 2 नो, 2 नल, 2 टू जा, 4, होन देखो, हमेशे, आप मि 25A, सैकिर, 10A प्लस 10A, 20A प्लस किया गया, 4, that is our answer, देखो, दो मेथेड़ नल, अपने को ला आंस्वर कियाएगा, सैम आएगा, कोई मर्जी मेथेड़ अपलाई कर सकते है, जिन्नू अडेंटिटी याद है, ओ अडेंटिटी वाला अपलाई कर सकते है, जिन्नू नहीं या 2X माइनस 2 by 3Y, 3 by 2X माइनस 2 by 3Y, देखो दो मेथे बिलकुल शेम है, 3 by 2X, 2 by 3Y, 3 by 2X, 2 by 3Y, विचाले दो में देखि यह, माइनस, तापकी लिखांगे नू 3 by 2x minus 2 by 3 y the whole square क्योंकि दोवैं सेम आदा पावर के निया आई टू होण identity की पड़ी से आपका a minus b the whole square that is a square minus 2ab plus b square आपका पड़ी से a square minus 2ab plus b square तेना चो a की आ, a दी value आ 3 by 2 that is 3 by 2x the square minus होन तिनना दी multiply 2 into 3 by 2x into 2 by 3 of y देखो तिनना दी multiply करनी है 3 by 2 आ गया 2 by 3 आ गया सब तो अगे किन्यों लिखता मैं 2 नू तिनना टरम दी multiply कर दो उस्तो बाद last the square 2 by 3 y the whole square होन देखो 3 the square 9, 2 the square 4, पूरे दा square करना है देखो एक देखो आपा पूरे देपर square पा रहे है अलग-लग square करांगे 3 दा square करना है 9, that is our final answer अपा अडेंटिटी अप्लाई किती a minus b दा whole square इस तरी के रहाँ आप answer नू किया find कर सकदे next question c part c part अपने कोल 12x minus 2 12x plus 2 देखो मतलब किया है दो में टर्म से में है 2, 12x, 2 फरक किती है एक देखे माइनस है दुझे देखे प्लस है ता आपा के दिए देंटिटी अप्लाई कर देखे a minus b a plus b which is equal to a square minus b square ता a दी value किनी अपने कोल 12x दा square ता b दी value किनी अपने कोल 2 दा square 12x दा square 144x square 2 दा square 4 that is our final answer पर देनू second method अल करोगे ता सुखा याद रहेगा देखो second नो की करांगे 12x minus 2 12x plus 2 होँ देखो किसे एक नो दोबरा लिखांगे मैं नो दोबरा लिख्या एस एक्सप्रेशन नो 12x minus 2 12x minus 2 एक देखे किना आगया 12x दुझे देखे किया आगया 2 क्योंकि देखो question देवेच आपड़ ए नहीं लिख्या आया पि identity यूज करो अपड़ सिर्फ the chef finds the product ताप जो margin method apply करांगे अपड़ा question गलतरी जाएगा जेता question देवेच लिख्या using identities फिर आपड़ identity यूज करने आपड़िगा जे question देवेच नहीं लिख्या using मतलब identity नहीं यूज करनी जब कुछ भी नहीं लिख्या सिद्धा लिख्या find the product ताप इस तरीके नढ़ा solve कर सकते क्योंकि कोई भी identity दा चक्करन देचा नहीं पेंदा होँ देखो 12 into 12 144 x के 12 to 24 x 2 12 जा 24 x प्लस माइनस माइनस 22 जा 4 होँ देखो एक माइनस दा है एक प्लस दा है तहीं दो में आप पर्च किया है cancel ताप फाइनल आंसर किया गया 144 x के माइनस किन्ना आ गया 4 that is our answer ताथ उसी without identity भी यूज कर सकते कोई question देवेच आपन कुछ नहीं गिवन identity यूज करनी है या नहीं करनी इंदे नाल दे जो बाकी question है तुझी खोद कर सकते हो क्योंकि सारे सेम है में तिन ना identity दे एक एक question हो करता पर आपा second part solve कर दे expand the following expand मतलब है इनो खोल के लिखना पर इत्थे भी नहीं लिख्या पर using identity करना है या आपा direct method यूज कर सकते है ता पाक यह नो direct method यूज करांगे like first question is 3x plus 5y square क्योंकि आपा